नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, भाद्रपद माह में krishna पक्ष की Ekadashi तिथि को अजा एकादशी कहा जाता है और इसी दिन अजा एकादशी व्रत रखा जाता है। यह इस साल किस तारीख को मनाया जाएगा, तेईस को या चौबीस को, या फिर यह आप लोगों के जीवन में किस प्रकार से खुशियां ला सकता है और कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि आपको Ekadashi के दिन बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए, इसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। तो मित्रों, आप लोगों से अनुरोध करेंगे कि आप वीडियो को पूरा देखेंगे, क्योंकि धार्मिक दृष्टि से यह व्रत बेहद ही महत्वपूर्ण है और Ekadashi तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित होता है और इस दिन जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु जी की पूजा आराधना की जाती है। और मान्यता है कि अजय अजा एकादशी व्रत से मनुष्य के समस्त प्रकार के पापों का नाश हो जाता है। जो भी व्यक्ति इस व्रत को करता है वह इस लोक में सुख भोग कर अंत में विष्णु लोक में पहुंच जाता है। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार Ekadashi के दिन प्रातः काल उठकर स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए और Ekadashi की रात जागरण कर श्री हरि विष्णु जी का पूजा पाठ करना चाहिए। इस दिन पूजा से भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। ऐसे में आइए जानते हैं अजा एकादशी के व्रत मुहूर्त के बारे में, व्रत विधि के बारे में, व्रत कथा के बारे में और इसका सही समय कौन सा रहेगा, शुभ मुहूर्त कौन सा रहेगा, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो आप वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भाद्रपद का माह के krishna पक्ष की Ekadashi तिथि का प्रारंभ जो है तेईस अगस्त 2022 को सुबह सात बजकर दो मिनट पर होगा। वहीं इस तिथि का समापन 24 अगस्त को सुबह पाँच बजकर नौ मिनट पर होने वाला है। मित्रों, पूजा विधि सुनिएगा। अजय अजा एकादशी वाले दिन सुबह उठकर स्नान आदि करने के बाद भगवान के समक्ष व्रत का संकल्प लें। पूजा घर में या पूर्व दिशा में किसी स्वच्छ जगह पर एक चौकी पर भगवान जी का आसन लगाएं और उस पर एक गेहूं की ढेरी रखकर कलश में जल भरकर उसकी स्थापना करें। कलश पर पान के पत्ते लगाकर नारियल रखें और विष्णु जी की तस्वीर रखें। इसके बाद दीपक जलाएं, फल फूल नैवेद्य से भगवान विष्णु जी की पूजा करें। दूसरे दिन सुबह को स्नान आदि करने के बाद भगवान विष्णु जी की पूजा करके व्रत का पालन करें। वहीं स्थापित किए गए कलश के जल को अपने घर में छिड़क दें और बचे हुए जल को किसी पौधे या तुलसी में आप चढ़ा दें। दोस्तों, अजय अजा एकादशी का व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आप इसे बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से और भगवान जी का आराधना करते हुए, उनका ही ध्यान करते हुए इस व्रत को करें। आपके जीवन के समस्त पापों का, समस्त दुखों का अंत हो जाएगा और आप जीवन में काफ़ी ज़्यादा तरक्की करोगे। आप कमेंट बॉक्स में प्रेम से ओम नमः भगवते वासुदेवाय, जय श्री हरि विष्णु जरूर लिखें। जय मां विंध्यवासिनी।